Hello guys, welcome to War of Aspirants channel. जैसा कि आप लोग ऑलरेडी जानते थे, कल था 22 जून और कल मीटिंग हुई थी सभी डीन्स की और पेपर का पैटर्न फाइनल कर दिया गया है, उस पर स्टाम्प लग चुकी है और जो न्यूज़ आई है सारी की सारी न्यूज़ हमारे पास अवेलेबल है और मैं आपको एक एक करके सारी की सारी जो न्यूज़ है उनका आकलन, उनका विश्लेषण, उनका एनालाइज आपके सामने करता हूँ। ठीक है, देखिए बहुविकल्पीय प्रश्नों में 75 का देना होगा जवाब। जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे उसमें 100 में से आपको 75 का जवाब देना होगा। लेकिन जो सबसे बड़ी गड़बड़ वाली बात हुई है वो ये हुई है, इस यहाँ पर पढ़िए, वो तो खैर है ही, अभी तो न्यूज़ पे आने वाले हैं, मैं आपको बहुत अच्छे से विस्तार से समझाने वाला हूँ कि जब तीन सेक्शन होंगे जहाँ पर वहाँ तीन सेक्शन में तो हर सेक्शन में से कितने क्वेश्चन करने हैं, और ऐसे पेपर जिनमें पाँच सेक्शन होते हैं तो वहाँ हर सेक्शन में कितने पेपर कितने क्वेश्चन करना है मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन सबसे बड़ा जो पंगा किया है यूनिवर्सिटी ने, फिर वही कर दिया है। भाई यदि स्टूडेंट को पहले ही नहीं पता होगा कि उनको कितने क्वेश्चंस करने हैं तो इसका फिर फायदा क्या है आपकी इतनी सारी मीटिंग्स लेने का। देखिए क्या, क्या न्यूज़ है कि कक्ष निरीक्षक यानी इनविजिलेटर देंगे छात्रों को जानकारी। अब एक बात बताओ, यदि पेपर वाले दिन ही वहां पर बैठकर ही स्टूडेंट को पता चलेगा कि उसको कितने क्वेश्चन करने हैं तो भाई वो तैयारी क्या करेगा। यदि उसको स्टूडेंट को पहले ही पता चल जाए कि भाई उसको इस सेक्शन में से इतने ही क्वेश्चन करने हैं तो वो उसी हिसाब से पढ़ेगा। लेकिन ये पता नहीं यूनिवर्सिटी क्यों ऐसा करती है कि इनके पास एक क्लैरिफिकेशन भी नहीं है अपने स्टूडेंट्स को। अच्छा सीधी सी बात है यार, जिन स्टूडेंट का पेपर है उनको यही नहीं पता है कि उनको किस सेक्शन में से कितने क्वेश्चन करने हैं, वो उनको वहीं जाकर के पता चलेगा। तो बताओ कितनी अजीब बात है। खैर चलिए अब हम न्यूज़ पर आते हैं और सीधे मुद्दे की बात पर आते हैं। पेपर के पैटर्न के बारे में परीक्षा शुरू होने से पहले कक्ष निरीक्षक यानी जो इन्विजिलेटर जिनकी ड्यूटी लगेगी, छात्रों को प्रश्न छोड़ने के बारे में जानकारी देंगे। कुलपति ने ऑनलाइन सभी प्राचार्यों से कहा कि पिछली बार तमाम केंद्रों से ऐसी शिकायतें मिली थी कि छात्रों को प्रश्न छोड़ने के बारे में नहीं बताया गया, जिसके कारण उन्होंने सभी सवाल कर दिए। इस बार ऐसी लापरवाही ना हो, सेटिंग प्लान में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाए। ठीक है, देखिए ccsu की 2 जुलाई से होने वाली वार्षिक और 8 जुलाई से होने वाली यूजीपीजी की सेमेस्टर परीक्षाओं के पैटर्न पर मंगलवार को स्टाम्प लग गई, मोहर लग गई। बहुविकल्प वाली परीक्षाओं में 100 के स्थान पर 75 क्वेश्चंस करने होंगे और विस्तृत उत्तरीय पैटर्न में आधे से अधिक सवाल छोड़ने का ऑप्शन आपको दिया गया है। ऐसा बताया जा रहा है कि इससे स्टूडेंट्स के मार्क्स जो हैं वो अच्छे आएंगे। कोरोना महामारी के चलते सेकंड और फाइनल ईयर की परीक्षाएं अब तीन घंटे की जगह डेढ़ घंटे की हो रही हैं। पेपर पहले ही छप चुके थे, मैं आपको ये बात ऑलरेडी बता भी चुका हूं। पेपर तीन घंटे की परीक्षा के पैटर्न पर ही बने हैं। स्टूडेंट्स को परेशानी ना हो इसलिए यूनिवर्सिटी ने क्वेश्चंस को छोड़ने का ऑप्शन दिया है, बढ़ा दिया है। और इस पैटर्न से ऑब्जेक्टिव और विस्तृत उत्तरीय परीक्षा में छात्र छात्राओं के नंबर बेहतर आएंगे। यूजी फाइनल ईयर में परीक्षा में आप लोग ऑलरेडी जानते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं और दो घंटे में पहले सौ सवाल करने होते थे, लेकिन अब डेढ़ घंटे में पिछहत्तर सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस करने पड़ेंगे। और याद रखना पूर्णांक जो है, बार बार पूछते हैं ना कितने में से मार्क्स मिलेंगे, पूर्णांक सौ ही रहेगा। अच्छा देखिए, और विस्तृत उत्तरीय पैटर्न में तीन घंटे के पेपर में पहले पहले ए सेक्शन में आप देख सकते हैं, ए सेक्शन में पाँच में से तीन करने होते थे, बी सेक्शन में तीन में से दो करने होते थे और सी सेक्शन में पाँच में से तीन क्वेश्चन करने होते थे। लेकिन अब ऐसा है कि अब आपको डेढ़ घंटे की परीक्षा में अब पहले सेक्शन में पाँच में से केवल दो करने होंगे क्वेश्चन, पाँच में से केवल अब आपको दो क्वेश्चन करने होंगे और बी सेक्शन में तीन में से एक क्वेश्चन करना होगा, बी सेक्शन में तीन में से एक क्वेश्चन करना होगा और सी सेक्शन में आपको पाँच में से दो क्वेश्चन करने होंगे। लेकिन अभी कहीं मत जाइएगा, कुछ पेपर तो ऐसे होते हैं ना, कुछ नहीं ज़्यादातर पेपर तो ऐसे होते हैं ना जिनमें पाँच सेक्शन आते हैं, ए बी सी डी। पहले सेक्शन में दस क्वेश्चन होते हैं, बी और सी डी और ई सेक्शन में दो दो क्वेश्चन होते हैं, उस पर भी मैं वही बताने वाला हूँ, ठीक है। और परीक्षाओं की पालियों का समय आप लोग ऑलरेडी जानते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ बताने वाली जरूरत है नहीं, ठीक है। ये परीक्षा चार पालियों में होने वाली हैं। और इसके अलावा जो वाइवा है यानी मौखिक परीक्षाएं हैं, मौखिक परीक्षाएं कराए ऑनलाइन। कुलपति प्रोफेसर एन के तनेजा ने प्राचार्यों से कहा कि मौखिक परीक्षाएं यानी वाइवा ऑनलाइन कराएँ और इनका आयोजन जल्द से जल्द हो जाना चाहिए ताकि रिजल्ट में मौखिक परीक्षा के नंबरों की वजह से देरी ना हो। ऐसे में सभी से गाइडलाइन के मुताबिक ऑनलाइन प्रैक्टिकल मौखिक परीक्षाएँ कराकर उनके अंक भेजने को कहा है कि जो आपका वाइवा होगा, पहले न्यूज़ ये ऑलरेडी आ, आ चुकी थी, मैंने आपको ऑलरेडी पहले भी बहुत सारी वीडियोस में इसको आपको बताया है। बाकी सोशल डिस्टेंसिंग कुलपति वो तो आप लोगों को पता ही है अपने अपने कॉलेज का कितनी सोशल डिस्टेंसिंग वहाँ पर रखी जाएगी, ये इस बात से आप लोग खुद ही वाकिफ हैं, ठीक है। चलिए तो देखिए सभी में यही न्यूज़ है। और इसके अलावा मैं एक और चीज़ आपको बता दूँ, कल भी मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, शाम तभी न्यूज़ ये बता दी थी, आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाकर पुरानी वीडियोस, ठीक है। बीएससी नर्सिंग और एमएससी नर्सिंग की जो परीक्षाएँ होनी थी, यानी बीएससी नर्सिंग में सेकंड ईयर और फोर्थ ईयर का जो एग्जाम शेड्यूल आ गया था, उनके पेपर स्थगित हो चुके हैं, पोस्टपोन हो चुके हैं और एमएससी नर्सिंग सेकंड ईयर के भी पोस्टपोन हो चुके हैं। तो बीएससी नर्सिंग का भी किसी का भी कोई एग्जाम नहीं है, जब होंगे तो वो संभावना है सितंबर अक्टूबर में होने की। इसके अलावा एमडी, एमएस और डीएम डिप्लोमा की परीक्षाएँ भी 10 जुलाई से हैं, इसका शेड्यूल भी पूरा का पूरा आ चुका है वेबसाइट पर, ठीक है। और इसके अलावा देखिए जितनी भी न्यूज़ हैं सभी में यही बात है, जो भी न्यूज़ आपके सामने है। इसके अलावा जो अलग-अलग समाचारों के जो अंक छपते हैं उनमें भी यही न्यू-, न्यूज़ है कि परीक्षा का समय घटा, प्रश्न भी हो गया आधे, छात्रों को डेढ़ घंटे में देना होगा पचहत्तर बहुविकल्पीय प्रश्नों का उत्तर, सब जगह वही चीज़ है, कुछ भी नई बात नहीं है, ठीक है। लेकिन मुझे आपको जो समझाना है, जिसमें दस सेक्शन, जो दस क्वेश्चन आते हैं पहले सेक्शन में, यानी जहाँ पर पाँच सेक्शन आते हैं वहाँ पर क्या होने वाला है, तो इस चीज़ को समझ लीजिए। अब इंपॉर्टेंट बात वो यही है कि जो सवालों की संख्या है वो आधे से भी कम करने की बात की जा रही है। खैर आधे से तो कम खैर क्या ही करेंगे। और इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि यहाँ पर सारे के जो सारे पेपर हैं वो तीन सेक्शन वाले नहीं होते हैं, पाँच सेक्शन वाले भी होते हैं। तो ज़रा मैं उसके बारे में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो चलिए उस चीज़ को एक बार अच्छे से समझ लेते हैं। जैसे, जैसे फॉर एग्जांपल देखिए थोड़ा टाइम लग रहा है पर आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, वीडियो लंबी हो जा रही है लेकिन पेशेंस तो आपको रखना पड़ेगा। पाँच सेक्शन आते हैं, A section, B section, C, D और ई। ठीक है, कुछ पेपर पांच सेक्शन वाले होते हैं। आप लोग ऑलरेडी जानते हैं ए सेक्शन में दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दो दो नंबर वाले पूछे जाते थे, और इन बाकी सारों में इनमें दो दो दो, साढ़े सात नंबर, साढ़े सात नंबर के इस तरह से पूछे जाते थे। अब पॉसिबिलिटी क्या बनने वाली है, अब आपको होगा ये कि इसमें आपको पांच क्वेश्चंस करने पड़ेंगे, ठीक है, मैक्सिमम बस आप पांच पांच क्वेश्चन करने पड़ेंगे। अब आप लोग ऑलरेडी जानते हैं इन सब में से आप एक एक क्वेश्चन करते थे, एक यहां से, एक यहां से, एक यहां से, यानी कुल मिलाकर के इन चारों सेक्शन में से आप लोग पहले चार क्वेश्चन करते थे, पहले पहले चार क्वेश्चन करते थे, लेकिन अब आपको चार क्वेश्चन नहीं, अब आपको दो क्वेश्चन करने पड़ेंगे और आपके पास छूट रहेगी इस बात की कि आप किस सेक्शन वाले, आप क्या ए, एक और एक दो क्वेश्चन इन दोनों सेक्शन से करना चाहते हैं या इस इन दोनों से करना चाहते हैं, इन दोनों से। ये बात आपको इनविजिलेटर जिसकी आपकी ड्यूटी होगी आपके एग्जाम रूम में वो आपको बताएंगे, इस बात का ध्यान रखना, उनसे पूछना मत भूलना, ठीक है। कोई डाउट आ रहा है कुछ भी किसी भी एग्जाम से संबंधित कमेंट कर दीजिए, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा, ठीक है। तो धन्यवाद आप लोगों का जुड़ने के लिए। वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी यदि मैं और ज़्यादा बातें इसमें बताने वाला हूँ, ठीक है। चलिए।